अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप सबका मेरे चैनल पे वापस से स्वागत है। ये गोल्ड का चार्ट है, 1900 डॉलर के आसपास का एक लो बनाया है कल रात साढ़े सात बजे के आसपास, साढ़े सात साढ़े आठ बजे के आसपास। <laughs> उसके बाद एक अच्छी रिकवरी आई, अभी 1916 के आसपास के हाइस बनाए। अभी भी गोल्ड पॉजिटिव जोन में नहीं गया है, एक बहुत ही ज़बरदस्त रिकवरी ज़रूर दी है। एक 1900 डॉलर पे ऐसा लग रहा है कि एक बेस बना है गोल्ड प्राइसेस का। अब ये देखना है कि ये बेस कितना जो है <clears throat> कितना स्टेबल रहता है। सबसे सबसे ज़्यादा बड़े फेवर की गोल्ड प्राइसेस के लिए बात यह है कि dollar index ऑलमोस्ट हाई पे चल रहा है और गोल्ड भी अपने हाई पे चल रहा है। तो dollar index की जो एक स्ट्रेंथ है <clears throat> वो गोल्ड के साथ कुछ भी नहीं कर पा रही और गोल्ड के अंदर इतनी स्ट्रेंथ है, इट मीन्स एक वैल्यू बाइंग हो रही है गोल्ड प्राइसेस के अंदर डिस्पाइट dollar index की इतनी तेज़ी और डिस्पाइट इतने ज़्यादा higher inflation नंबर्स के बावजूद। अगर आपको याद हो तो सीपीआई का नंबर भी एक आंकड़ा बढ़ा हुआ आया था, कल पीपीआई का आंकड़ा भी बना बढ़ा हुआ आया था, जिसकी वजह से गोल्ड प्राइसेस नीचे ज़रूर गए थे। थोड़ा सा एक तफरी करने के लिए 1900 डॉलर की तरफ ज़रूर गया, बट सस्टेन नहीं हुआ और ऊपर चला गया। बहुत ज़बरदस्त स्ट्रेंथ दिखाई दे रही है गोल्ड प्राइसेस के अंदर। सेलिंग के लिए आई वुड स्ट्रांगली रिकमेंड कि आप सेलिंग ना करो तो ज़्यादा बेहतर है। सेलिंग वाली मार्केट ये बची नहीं है, जिस तरीके से गोल्ड स्ट्रेंथ दिखा रहा है, जिस तरीके से गोल्ड के मूव्स आ रहे हैं ऊपर की तरफ। सबसे बड़ी बात यह है कि गोल्ड बिल्कुल पुष्पा बन गया है, झुकेगा नहीं। कितना भी उसको इन्फ्लेशन नंबर्स गिरा लें, कितना भी dollar index उसको हाई चला जाए, लेकिन ये तो पुष्पा राज है, ये गिरेगा नहीं। फ़िलहाल ये एक मजाक की बात है, गिरेगा नहीं। अगर मार्केट ने हमारे सपोर्ट तोड़े तो ज़रूर गिर जाएगा, बट फ़िलहाल गोल्ड की स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा है, तो आई वुड स्ट्रांगली रिकमेंड कि सेलिंग अवॉइड कर सकते हैं तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। इस मार्केट में सेलिंग थोड़ा सा रिस्की ज़्यादा हो सकता है। अभी के लिए रेजिस्टेंस और सपोर्ट क्या है देखते हैं। रेजिस्टेंस 1918 डॉलर का है, 1918 डॉलर का, यस तीन डॉलर ही दूर है। 1918 के ऊपर जाके अगर सस्टेन करता है, ध्यान रखिएगा सस्टेन करने की ज़रूरत है, 1918 के ऊपर सस्टेन करता है तो 1922 और 1930 तक जा सकता है। 1900 डॉलर का कल का सपोर्ट अभी भी इंटैक्ट है। 1900 डॉलर के नीचे 1890 तक गोल्ड प्राइसेस जा सकते हैं। फिलहाल गोल्ड फ्लैट जोन में है। Currently gold prices in flat zone below 1900 expect 1890, above 1918 expect 1922 and 1930।
अब आते हैं सिल्वर पे। Let's move on to silver. Silver में कल का हमारा सपोर्ट था बाईस पचास का। Yesterday our support was twenty two fifty. एक सब्सक्राइबर ने लाइव स्ट्रीम में कल मुझसे पूछा था कि बाईस सौ पचास के नीचे काफ़ी एक घंटा हो गया है, सिल्वर सस्टेन कर रही है, तो क्या बेच देना चाहिए, शुड वी सेल? तो उसको मैंने लाइव स्ट्रीम के अंदर जवाब दिया था दैट मैंने एक और सपोर्ट दिया है अपने लाइव स्ट्रीम Market Commentary में ट्वेंटी टू थर्टी फाइव का, उसके नीचे सस्टेन करेगा तो बिल्कुल बाईस डॉलर तक जा सकता है। आप ये देख सकते हो सिर्फ एक स्पाइक आया है बाईस बाईस तीस तक का, उसके बाद ज़बरदस्त राइज आया है। Yesterday in my live stream I have replied that below 2235 we would see fresh selling. It had just clicked 2230 and fired back. फिलहाल बाईस पिचासी, बाईस छियासी के आसपास सिल्वर के दाम चल रहे हैं। रेजिस्टेंस सपोर्ट क्या है देखते हैं। तेईस डॉलर का रेजिस्टेंस है, ट्वेंटी थ्री डॉलर इसके ऊपर जाके अगर सस्टेन करता है then expect twenty two, twenty three thirty and twenty three seventy. Support at twenty two fifty again, बाईस पचास के नीचे अगेन बाईस पैंतीस का सपोर्ट है। Below twenty two fifty there is a strong support at twenty two thirty five as well. Below twenty two thirty five expect twenty two dollar. बाईस पैंतीस के नीचे आप बाईस डॉलर तक एक्सपेक्ट कर सकते हो। crude oil पे आ जाते हैं। <clears throat> सबसे ज़्यादा बारह तेरह साल हो गए मुझे commodity market के अंदर, अभी तक सबसे ज़्यादा जो लोग लॉस करते हैं वो crude oil के अंदर ही करते हैं, बिकॉज जब वो चलता है तो वो रुकता नहीं है। पचहत्तर डॉलर से जो चलना शुरू हुआ है नब्बे डॉलर आ, आ चुका है, यानी बीस डॉलर का increase in only few months I guess. Few months भी कहाँ, फ्यू मंथ्स भी कहाँ हुए इनफैक्ट। एक मिनट इसको फर्रे को हटाते हैं। बीस परसेंट का जो एक राइज है उसको आने में कितना टाइम लगा है, यहाँ से जो चलना शुरू हुआ है जुलाई, दो महीने के अंदर बीस परसेंट ऊपर जा चुका है। crude oil हमेशा ऐसे ही चलता है, इसलिए सबसे ज़्यादा जो कभी भी मैं ट्रेड लेता हूँ और कभी भी मुझे सबसे ज़्यादा एक एंग्जाइटी होती है वो crude oil के अंदर ही होती है। तो प्लीज़ ध्यान रखिएगा, crude oil में कोई भी पोजीशन ले रहे हैं हमेशा संभाल के लीजिए। एक बार गोल्ड सिल्वर आपके कब्ज़े में आ सकते हैं, बट crude oil कब्ज़े में आना बहुत मुश्किल बात रहती है। एटी नाइन फिफ्टी का आज का सपोर्ट है हमारा, रेजिस्टेंस है आज का भाई साहब नाइन्टी वन सिक्सटी। एक ही बहुत ही एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, इसके ऊपर निकला तो फिर बहुत परेशानी में आ सकते हैं सेलर्स, ध्यान रखिएगा। These are the levels for crude oil. Let's move on to euro.
ऑब्वियसली मार्केट वीक जोन में है because of higher dollar index. Let's move on to support and resistance. Support at 590 today, resistance at 705. Trend is weak for euro. अब आ जाते हैं ब्रिटिश पाउंड पे। ब्रिटिश पाउंड में कल हमारा जो रेजिस्टेंस था 2510 का था। कल ये हाई भाई साहब इसने बनाया साढ़े नौ बजे रात 2506 का। 2510 ब्रीच नहीं हुआ है। Market could not breach our resistance and fall back. Currently trading 2420. Support है आज का भाई साहब 2370 का, रेजिस्टेंस है आज का 2480 का। ट्रेंड है इसका फ्लैट, फ्लैट जोन में चला गया है। आ जाते हैं ब्रिटिश ब्रिटिश पाउंड तो हो गया, बिटकॉइन पे आ जाते हैं। छब्बीस हज़ार पाँच सौ पचासी डॉलर के आसपास चल रही है। Resistance have to be change and support as well. सत्ताईस एक सौ बीस is resistance, twenty seven thousand one twenty is resistance, twenty five thousand nine eighty will act as support now. Move on to Ethereum. सोलह सौ बत्तीस चल रहा है, currently trading sixteen thirty two. Support is intact, resistance have to be change, trend is same. बाकी paid signals की जानकारी और Market Commentary की जानकारी मेरी वेबसाइट पे अवेलेबल है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मेरी टीम का व्हाट्सएप नंबर भी अवेलेबल है आपकी क्वेरी सुलझाने के लिए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। लाइव डेटा और ब्रेकिंग न्यूज़ का अपडेट टेलीग्राम और Twitter पे आता है, दोनों का एड्रेस स्क्रीन पे है और लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है। अब कल वीकली एनालिसिस में मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।